यही वो तस्वीर है जिसे लेकर पाकिस्तान के खलाफ देश का गुस्ता उबल रहा है। माइक स्पीकर के जर्यक में। पाकिस्तान ने कहा कि परिजनों से जाधव की मुलाकात के लिए 25 दिसम्बर का दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इसी दिन मुहमद अली जिनना की जैनती है। मुलाकात के बाद पाकिस्तान ने जाधव का विडियो जारी किया जिसमें वो कह रहे हैं कि मैंने अपनी माँ और पत्नी से मुलाकात की घुजारिश की थी और मैं इसके लिए पाकिस्तान का शुप्रिया अदा करता हूँ। मुलाकात की इस तस्वीर से सिर्फ एक संतोष ये है कि पाकिस्तान की जेल में बंद कुल्भुशन जाधव जिन्दा है। कुल्भुशन जाधव को पाकिस्तान जासूस कहता है और फांसी देने पर आमादा है। पाकिस्तान ने बड़ी हील हुजजत के बाद कल जाधव को उनकी माँ और पत्नी से मिलवाया लेकिन जिस तरह मिलवाया उससे तेश गुस्सिम है। कुल्भुशन जाधव का जन्म 1970 में महराष्ट के सांगली में हुआ। 47 साल के जाधव का परिवार मुंबई में रहता है। जाधव के पिता सुधेर जाधव मुंबई के ACP रह चुके ही। उनके चाचा सुभाष्ट जाधव भी पुलिस में थे। जब मुंबई में 2002 में सल्मान खान का हिट एंड रन केस हुआ था तब बांदरा थाने के इंचार्ज वही थे। जाधव की पत्नी चेतन कुल और मा अवंती हैं जो पाकिस्तान जाकर जाधव से मिल कर आई थे। कुल भोशन जाधव भारतिये नौसेना में काम कर चुके हैं कहा जाता है कि वो 1987 में एंड ये में गए थे। 1991 में नौसेना में काम करने के 14 साल बाद रिटार्मेंट लिए और इरान में बिजनस करने लगे। भारत सरकार उन्हें रिटार्ड नौसेनिक मानती हैं। रिटार्मेंट के बाद उनका सरकार से कोई संबंध नहीं रहा है। नौसेना की नौकरी छोड़ने के बाद कुल भोशन जाधव 2003 में इरान चले गए। वहां कमिंगा ट्रेडिंग नाम की कंपनी शुरू करके स्क्रैप का बिजनस करने लगे। चाबहार इरान पाकिस्तानी सीमा पर है और विदेशों के अभरन फिरोती के धंदे के लिए बदनाव है। इसी साल ABP News संबादाता शीला रावल की मुलकात लंदन में रह रहे बदुचस्तान की आजादी के आंदोलन के कारिकरता और मिडल एस्ट कूटनीती के एक्सपर्ट महराब सरजाव से हुई। महराब सरजाव ने दावा किया कि पाकिस्तान ने जाधव को कभी पकड़ा ही नहीं था। पाकिस्तान ने तो इरान में उसे अगवा करा कर अपने जाल में फंसाया था। में लेकर और उधर ही वो जो लोगों ने उसको ट्राप कर करके बाद में पाकिस्तान की आईसाय की हन में सोपा। पाकिस्तान ने इरान के आतंकी संगठन लशकरे खुरासन से जाधव को अगवा कराया था। लशकरे खुरासन जो फिरोती के लिए विदेशी नागरिकों को अगवा करने में एक्सपर्ट था। खुरासन ने ही उसे अगवा करके आईसाय के हवाले किया था। खुरासन के कबजे से आईसाय के कबजे तक पहुंचने में तीन हफ़ते का समय लगा। 29 मार्च को पाकिस्तान के सूचनफ रसारन मंत्री और ISPR के डीजी लेफटिनेंट जनरल असीम सलीम बाजवा ने प्रेस कॉन्फरेंस करके जाधव की गिरफतारी की कहानिक दुनिया को सुनाई थी पाकिस्तान के बाजवा ने दावा किया था कि जाधव को रंगे हाथों पाकिस्तान के बलुचस्तान के मश्केल में गिरफतार किया गया था पाकिस्तानी अखवार डॉन में जाधव की गिरफतारी की ख़बर छपी थी 3 मार्च 2016 को गिरफतारी का दावा जूटा थी पाकिस्तान की IS IE का संबन्ध एरान के जहादी संगठन लशकरे खुरासन से है IS IE ने खुरासन की मदद से ही एरान से अगवा करके जाधव को अपने कबजे मिलिया और दुनिया के सामने जूब की तस्वीर पेश की कि जाधब को बलुचस्तान में अशांती फैलाने और ज्यासुसी के आरोप में गिरफतार किया गया है ये लशकरे खुरासन ही था जिसने ISIS को पाकिस्तान में एंट्री पास दिया लशकरे खुरासन का नेता है मुल्ला उमर कहा जाता है कि उस पर ISI और पाकिस्तानी सेना के बहुत एहसान है अगवा करने के बाद जाधब को जामरान की पहाड़ी में रखा गया जो मुल्ला के आतंक का सेंटर है जाधब मुल्ला उमर के लिए कुछ खास नहीं थे लेकिन पाकिस्तान के लिए कीमती थे इसलिए मुल्ला उमर ने उन्हें पाकिस्तान को सौप दी पाकिस्तान की सीमा से सटे सरावन रवाना हुए थी वहाँ उनकी कार में एक बलूच अलगावादी भी बैठ गया वही बलूच व्यक्ती जाधव को लेकर पाकिस्तान की सीमा में चला गया जहां से आज तक जाधव छूट नहीं सके पाकिस्तान ने जाधब का जो इक्वालिया बयान जारी किया था उसमें यही कहानी जाधब ने सुनाई थी इसी से पाकिस्तान का गिरफतारी का दावा जूठा साबित हो गया कुल्भुशन जाधब को लेकर पाकिस्तान का हर कदम दुनिया के सामने उसे बेनकाब कर चुका है पाकिस्तान जाधब को जासूस कहता है अगर ऐसा है तब भी विएना संधी के मताबिक जाधब को काउंसलर एक्सिस यानि वकील की मदद लेने का हक बनता है इंटरनेशनल कोर्ट अफ जेस्टिस भी पाकिस्तान को लतार लगा चुका है कि बेना संधी में कहीं नहीं लेखा कि आतंकबाद या जासूसी के आरोपी नागरिक को काउंसलर एक्सिस नहीं मिल सकती पंद्रह बार मांगने के बाद भी जाधब को काउंसलर एक्सिस नहीं दिया पाकिस्तान पाकिस्तान ने कुल्भूशन जाधव को इसलिए अपने कबजे में रखा हुआ है क्योंकि उसका दावा है कि कुल्भूशन जाधव भारत की खुफ्या एजंसी रौ के एजंट है जाधव बलुचस्तान को अस्थिर करने में लगे हुए थे ऐसे आरोपों को साबित करके बिना जाधव को कानूनन सफाई का मौका दिये पाकिस्तान की सैनिक अदालत ने इसी साल 10 अप्रेल को सिर्फ साहे 3 महीने की अदालती कारवाई के बाद जाधव को फांसी की सजा सुना दी पाकिस्तान की गिरफ्ट में फसने के बाद उनका 6 मिनट का एक वीडियो सामने आया जिसमें जाधव अपनी कहानी सुनाते हुए ये कहते सुने जाते हैं कि वो रॉ के लिए काम कर रहे थे लेकिन सरकार का कहना है कि ऐसा बयान जबरन पाकिस्तान ने जाधव से दिरवाया पाकिस्तान तो जाधव को फांसी पर चढ़ाने के लिए आमदा था लेकिन भारत के मशहूर वकील हरिशस सालवे ने सिर्फ एक रुपे की फीस लेकर अंतराष्ट्रिये अदालत से जाधव की फांसी पर रोक लगवा दी सरकार ने निदर लेंड के हेग में इंटरनेशनल कोर्ट आफ जस्टिस में जाधव की पैरवी के लिए हरिशस सालवे को चुना था अंतराष्ट्रिये कोर्ट ने भारत की अपील को सही वांते हुए जाधव की फांसी पर रोक लगाने का फैसला दिया पाकिस्तान का दावा है कि कुल्भुशन जाधव को 3 मार्च 2016 को पाकिस्तान की बलुचस्तान से गिरफतार किया गया था भारत सरकार का कहना है कि जाधव को इरान से अगवा कर जान बूच कर उसकी गिरफतारी बलुचस्तान में दिखाई गई पाकिस्तान जाधब को जासूस कहता है भारत इस आरोब को भी नकार चुका है भारत जाधब को भारती ये नागरिक मानता है लेकिन जासूस नहीं